हेलो दोस्तों, आज हम इस वीडियो में एक गेट की प्रॉब्लम डिस्कस करने वाले हैं Linear algebra से, ठीक है, जो आपका gate 2003 में आया था टू मार्क्स का। तो consider the following system of linear equations. हमें इक्वेशंस दी गई है, ठीक है। इक्वेशंस हम यहाँ से इजीली निकाल सकते हैं। हम मल्टीप्लाई करेंगे two x plus y minus eight equals to alpha, four x three y minus twenty four equals to five, ठीक है, ऐसे निकाल सकते हैं। फिर आगे देखो, how many values of alpha, alpha हमारा ये है, does make this system with infinite solution. Alpha की यहाँ पे कितनी वैल्यूज रखी जा सकती है कि जो हमारा सॉल्यूशन आएँगे वो इनफाइनाइट है। तो सबसे पहले देखो इनफाइनाइट सॉल्यूशन है। इनफाइनाइट सॉल्यूशन में हमारा क्या होता है कि जो रैंक ऑफ matrices ए होती है, ए हमारी कांस्टेंट वाली matrices होती है, कांस्टेंट कोफिशिएंट वाली, ठीक है, ये इक्वल रहती है rank of matrices augmented matrices A and B के इक्वल रहती है, ठीक है। और जो हमारा इनफाइनाइट सॉल्यूशन है तो ये less than n number of unknowns, इस केस में एन इक्वल्स टू थ्री है। तो हमारी ये कंडीशन रहती है इनफाइनाइट सॉल्यूशन के लिए, ठीक है। और matrices बी होती है हमारी कांस्टेंट वाली, इक्वल टू में रहते हैं वो, तो अल्फा फाइव सेवन बी है हमारा, ए हमारा ये इक्वेशन ये वाली है कांस्टेंट वाली, ठीक है। तो रैंक देखते हैं अपनी पहले, तो रैंक सबसे पहले ऑगमेंटेड matrices की देखते हैं। तो rank of augmented matrices A and B आपकी हो जाएगी, ए लिखते हैं पहले two four one one three two minus four minus twelve minus eight. अब बी है हमारा अल्फा फाइव सेवन, ठीक है। अब इसकी देखो रैंक निकालते हैं इकोलियन फॉर्म से, तो इकोलियन में क्या होगा हमारा, इसको अपर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स बनाना है, इसका मतलब कि फोर वन टू को ज़ीरो बनाना है, ठीक है। बनाते हैं तो फोर को ज़ीरो बनाने के लिए यहाँ पे लगाते हैं आर वन को टू से मल्टीप्लाई करके माइनस कर देते हैं। आर थ्री को ज़ीरो बनाने के लिए क्या करते हैं, वन को ज़ीरो बनाने के लिए इसको टू से मल्टीप्लाई करते हैं आर थ्री को और माइनस कर देते हैं आर वन में। तो इसको मल्टीप्लाई कर रहे हैं टू से और इसको कर रहे हैं टू से इसके लिए, ठीक है। तो देखो R two tends to R two minus में टू आर वन, और दूसरा ऑपरेशन लगेगा हमारा R three tends to two R three minus में आर वन, ठीक है। तो देखो पहली तो रो हमारी रहेगी सेम, ठीक है, दूसरी में R two minus two R one, तो ये तो ज़ीरो हो जाएगा, यहाँ पे थ्री माइनस टू वन आ जाएगा, माइनस का twelve minus four into minus, तो ट्वेल्व माइनस का ट्वेल्व प्लस एट माइनस का फोर आएगा हमारे यहाँ पे, ठीक है। ये ऑगमेंटेड मैट्रिक्स है हमारी। फिर यहाँ पे देखो आर टू फाइव माइनस का टू अल्फा आ जाएगा, टू अल्फा। अब आर थ्री देखते हैं, two R three minus R one, तो ये तो ज़ीरो हो जाएगी हमारी। ये two multiply by two minus one थ्री आ जाएगा हमारा ये, ठीक है। Two multiply by two four minus one कर दिया हमने। फिर क्या है, माइनस का eight multiply by two, minus का sixteen, minus minus plus four हो जाएगा, माइनस का सिक्सटीन प्लस का फोर माइनस का ट्वेल्व। इधर देखो seven multiply by two fourteen minus alpha, ठीक है। अब देखो, अब ज़ीरो ज़ीरो, अब इसको ज़ीरो बनाना है, मतलब कि इसको ज़ीरो बनाना है। ये कौन सी हमारी तीसरी रो दूसरा कॉलम, तो ए थ्री टू को ज़ीरो बनाना है। अब इसके लिए क्या करते हैं, इसको थ्री से मल्टीप्लाई करते हैं, are to को माइनस कर देते हैं, तो R three tends to R three minus में थ्री are to कर देते हैं, तो आर वन तो रहेगी हमारी सेम रहेगी, two one minus four semi colon alpha. R two भी हमारी सेम रहेगी, zero one minus four five minus two alpha. इधर करते हैं तो ये ज़ीरो रहेगा, ये भी ज़ीरो, ये माइनस का ट्वेल्व माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, थ्री मल्टीप्लाई बाय फोर तो minus twelve plus twelve zero. देखो आपसे डायरेक्ट नहीं होता है तो आप अलग से लिख के कर सकते हैं। जैसे देखो आर थ्री माइनस का ट्वेल्व है, माइनस का थ्री, are to minus का फोर, माइनस का ट्वेल्व प्लस का ट्वेल्व ज़ीरो। इधर देखिए fourteen minus alpha minus of three R two, तो माइनस थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे माइनस का फिफ्टीन प्लस का सिक्स अल्फा, ठीक है। अब देखो यहाँ से जो रैंक है वो ए ऑगमेंटेड मैट्रिक्स ए और बी की तो हम क्लियरली नहीं बता पा रहे हैं क्या है, लेकिन जो रैंक ऑफ ए है हमारी मैट्रिसेस ए, जो कांस्टेंट कोफिशिएंट की रैंक है, कांस्टेंट कोफिशिएंट वाली मैट्रिसेस की रैंक है, वो देखो किसके इक्वल है हमारी, टू के इक्वल है, क्योंकि जो ये हमारी, ठीक है, इसमें number of non zero rows कितनी है, दो है, तो रैंक ऑफ ए दो। और देखो अभी हमने देखा था इसमें हमारे इनफाइनाइट सॉल्यूशन है, इसका मतलब कि रैंक ऑफ ए इक्वल होनी चाहिए रैंक ऑफ ऑगमेंटेड matrices. तो रैंक ऑफ ए हमारी टू है, तो रैंक ऑफ ऑगमेंटेड मैट्रिक्स भी हमारी टू होनी चाहिए, है ना, क्योंकि हमें क्वेश्चन में दिया गया है कि इसके इनफाइनाइट सॉल्यूशन है। अब देखो दोबारा से वही नीचे, इसकी रैंक तो टू आ गई, अब इस पूरे की रैंक टू करनी है, ऑगमेंटेड matrices ए बी की रैंक हमें टू बनानी है। इसके लिए क्या करना, यदि इस टर्म को ज़ीरो बना दिया जाए तो ये पूरी इक्वेशन की जो रैंक है वो टू आ जाएगी। तो देखो इसको ज़ीरो कैसे बनाएंगे, यदि ये पूरा ज़ीरो के इक्वल, तो फोर्टीन माइनस फिफ्टीन वन आ गया माइनस का, और ये प्लस का five alpha equals to zero. तो यहाँ से अल्फ़ा की वैल्यू आ रही है आपकी वन अपॉन फाइव। यदि अल्फ़ा की वैल्यू यहाँ पे वन अपॉन फाइव रखा जाए तो इसके सॉल्यूशन इनफाइनाइट होंगे, ठीक है। हमसे क्वेश्चन में पूछा गया था कि अल्फ़ा की ऐसी कितनी वैल्यूज़, तो हमारी यहाँ पे अल्फ़ा की एक ही वैल्यू आ रही है, तो इसका मतलब कि वन हमारा करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा।